आज में बनाने जा रही हूं कोचिट से बालियां अगर आपको भी कुछ जनना है तो कॉमेंट करें और आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सुब्सक्राइब करें हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें आज में बनाने वाली हूं इस तरह की कान की बाली जो बहुत ही इजी है उसके लिए ये जो है सिंपल सा रिंग चाहिए आप अपने रिंग जो है च्वैस के अकार्डिंग ले सकते हैं इस से छोटा भी बड़ा ले सकते हैं धागा जो है ये एंकर का है मैंने दो कलर का धागा यूज किया है इसमें आप चाहें तो एक कलर का भी धागा यूज कर सकते हैं इन दोनों को मिला के मैंने यूज किया है एक प्लेन है और एक दो कलर में है वाइट और पिंक ये मैंने दो कलर का धागा यूज किया है दोनो को जोड़ के और 2 mm का कुरुशिया तो बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले स्लिपनोट भी लगा सकती है इस तरह से इंदर डैरेक्ट में एक चिन बनाने एक चिन बनाने के बन इस पूरे इस रॉंड के अंदर जो हमें है बाली के अंदर हमें 33 टैम सिंगल कुरुशिया बनाना 1 2 3 4 5 6 33 बार 6 1 2 3 4 5 6 7 8 में पूरे 33 टैम 33 बार सिंगल कुरुशिया बनाने के बन आगे बताती हूं यह वारा सिंगल कुरुशिया बनके 33 टैम कंप्लेट हो गया है सिंगल कुरुशिया बनाएगा दें सबसे पहले आप सिली पिश्टीच पांच चेंड में आपको डलना है एक दो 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 तीन चार पांच चैन में सिली पिश्टीच और छटे चैन में हमको सिंगल कुरुशिया बनाना यह देखिए अब हमें पांच चैन बनानी है वन टू री और पांच चैन बनाने के बाद चार चैन को इसकिप करना चुड़ना है वह एक दो तीन चार पांच में चैन में हमें डबल कुरुशिया बनानी है अब हमें सेबन टाइम साथ बाद डबल कुरुशिया बनानी एक दो तीन चार पांच चे साथ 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 सेबन टैम डबल कुरुशिया वन टो थ्री फॉर फाइब सिक्स एवन पांच चैन एक दो तीन चार पांच चैन पांच चैन बनाने की बाद हमें नेक्स चैन में फिर से सेबन टैम डबल कुरुशिया बनानी है वन तो ती से पांच चैन ले ना यह ब्रुशिया बनानी की बाद फिर से में पाथ चेन लेना है एक दो तीन चार पाथ चेन लेने के बाद फो चेन स्किप करके वन टू थ्री फो फाइब में हमें सिंगल कुरुषय से एड़ कर दिना एड़ हो क्या यह हमारा सिकन रूप से यार हो गया अब हमें थर्ड रूड बनाने है यह चेन बनाना है एक चेन बनाने के बाद आप टरंड कर लें घुमा लें इन तरफ इस चेन में हमें सिंगल दिश्य बनाना है आठ टाइम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ चैन सिंगल कुर्शे बनाने के वाद सेवें डबल कुर्शे जो है सब के अंदर हमें सिली पे स्टीच बनाना है एक दो एक दो प्यूँ प्यूँ आठ चार पांच आठ आठ छे लिए सेवन टैम सिंगल कुश्य बनाने के बाद इस पाँच चैन का जो गैप था उसके इंदर हमें चार वर पोर टैम सिंगल कुश्य बनाने वन टू त्री फोर टैम सिंगल कुश्य बनाने के बाद तीन चैन एक दो तीन ट्री चैन और फिर से इसी में इस पेस में हमें फोर टैम सिंगल कुश्य बनाने वन टू त्री फोर टैम सिंगल कुश्य बनाने के बाद सेबन टैम जो टैमल कुश्य बना था फिर से उसक्रूपर सेबन टैम स्लिप इस्टिच 2 3 4 5 6 सेवेंगें सिंगल कुर्षय बनाने के बाद इस चेन के अंधर हमें फिर से एट टाइम डबल कुर्षय और स्वरी सिंगल कुर्षय बनाने से पिष्टीज बनाने के बाद इट टेन सिंगल कुर्षय है'd aí है आप चाहेतो यहाँ पर मोला सकती है नगो पर चाहेतों पीचिर दूसरा प्रम इसमें बना तेक्र लिए अलग डिजाइन प्रेटर ह stretching आप चाहेतो यहाँ अगला आगे बाला रोप बनाने के लिए बताते हैं हुमें इसे ट्रंड कर लेना है फिर से हमें सिलिप इश्टिच बनाने हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अवे लिए्टश स्वाइ नद तेंत रहे, स Sell मंझेश हैं, वह मैं यहां पर साथ चेन बनानों 1,2,3,4,5,6,7,7 चेन बनाने के बाद, साथ चेन बनाने के बाद, इस लूप में जुद्ध सींगल कुरिशय से इटच कर देना, फिर से हमें यहां पर 5 चेन, 1,2,3,4,5,5,5 चेन बनाने के बाद, चेन में हमें सिंगल कुरिशय से जोड़ देना, फिर से हमें 7 चेन बनाने, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 chain बनाने के बाद, यहाँ पर हमें इस लास्ट में 7 जो डबल कुरिशे बनाया थे, उसके लदर हमें सिंगल कुरिशे से जोड़ देना, अब हमें इसके अंदर, उसको घुमा लेना है, अब आने के बाद, इस लोग के अंदर हमें सिंगल कुरिशे बनाने ही, 10 टैम, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 8, 9, 10, 10, 10 टैम, इस चान के अंदर, इस चान के अंदर, इस चान के अंदर हमें, चार वार फोड़ देना, 4 x चिंगल कूश्य स्गराना है , , , , , , , Nine to 3, 4, , , , , , , oh , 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 ,, , , , ,、、 में फिसे 4 टैम सिंगल कुश्य बनानी है एक दो तीन चार इसके अंदर हो गया अब हमें फिसे ये 7 चेन का जो गैप है इसके अंदर 10 टैम हमें सिंगल कुश्य बनानी है है डो तीन चार पाच पूश्य गसे है वाट यौट अश्य गिंगे वह सबस्क्राइब है अश्य गला यह हमें गए अट अट 9 10 यह मारा complete हो गया अब हमें एक चिन बनाने के बाद यहाँ पर धागे को कट लेना यह मारा complete हो गया है इसको धागे से सुई धागे की मदद से उसके धागे को अब हमें अरी बाली जो है complete हो गई है अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें प्लेज सब्सक्राइब करना ना भूले हुआ है